बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam alaikum students, my name is Muhammad Yahya Saddam and you are watching Engineer Muhammad Yahya YouTube channel. जो लेक्चर आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is the property of woman by Sara Suleri. आज के इस लेक्चर में हम ऑथर के इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे, स्टोरी के थीम, इसके करेक्टर्स, इसके Critical Analysis और इसकी समरी को डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम इस स्टोरी में यूज किए गए सिंबल्स के बारे में भी डिस्कशन करेंगे और देखेंगे कि उन सिंबल्स के जो एक्चुअल मीनिंग्स हैं वो क्या हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर।
तो स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले हम राइटर के इंट्रोडक्शन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जो हमारी राइटर हैं Sara Suleri, वो 1953 में पाकिस्तान में पैदा हुई हैं और ये एक लिबरल राइटर हैं जिनको लिबरल्स के लिए एक इम्पोर्टेंट वॉइस भी कंसीडर किया जाता है। इनका बहुत इम्पोर्टेंट रोल है फेमिनिस्ट मूवमेंट में। फेमिनिस्ट मूवमेंट जो थी वो बेसिकली एक तहरीक थी जो ख़वातीन के हकूक़ के लिए, उनके राइट्स के लिए चलाई गई थी और इसके टोटल थ्री फेज़ थे। पहले फ़ेज़ में ख़वातीन के वोट के बारे में बातचीत की गई कि जो औरतें हैं उनको भी हक हो कि वो भी अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकें। सेकंड फेज़ में वुमेन स्टडीज़ के बारे में बातचीत की गई और उनकी एजुकेशन से रिलेटेड डील किया गया। और थर्ड फेज़ में ये कहा गया कि जो आदमी के हकूक़ हैं औरत के भी उतने ही हकूक़ होने चाहिए, उतने ही राइट्स होने चाहिए और जो औरतें हैं उनको मर्दों के बिल्कुल इक्वल कर दिया जाए, बराबर कर दिया जाए। तो ये जो तहरीक थी, जो मूवमेंट थी, इसमें Sara Suleri ने एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है, इसीलिए इनको फेमिनिस्ट राइटर भी कहा जा सकता है। जिन मेजर थीम्स पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वर्क किया है उनमें जेंडर एंड सिबलिंग रिलेशनशिप शामिल है, पॉलिटिकल स्ट्राइफ, रिलीजन, फेमिनिज्म का टॉपिक शामिल है और अपनी राइटिंग में ये पोस्ट कॉलोनियलिज्म को काफ़ी ज़्यादा डिस्कस करती हैं। बात करें अगर इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स की तो इनके वेल नाउन वर्क्स में Meatless Day, the Rhetoric of English India और बॉयज़ will be boys शामिल हैं। जो स्टोरी हम डिस्कस करने लगे हैं इस स्टोरी में इन्होंने ख़ुद को प्रमोट किया है एज अ फेमिनिस्ट राइटर और इस स्टोरी में हमें इनके ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स भी देखने को मिलते हैं। The property of woman genre में एक शॉर्ट स्टोरी है। शॉर्ट स्टोरी एक ऐसी राइटिंग को कहा जाता है जिसका राइटिंग स्टाइल प्रोज हो और जिसकी लेंथ 1600 से 20,000 वर्ड्स के राउंड अबाउट हो। इस स्टोरी की जो सेटिंग है वो लाहौर की है और इस स्टोरी में हमें जो मेजर थीम्स देखने को मिलते हैं उनमें सेक्सिज्म का थीम, जेंडर का थीम और फेमिनिज्म का थीम जो है वो शामिल है। जो बेसिक पर्पज़ है इस स्टोरी का वो है to show different pictures of Lahore and Pakistan at different time. यानी इस स्टोरी के ज़रिए जो हमारी राइटर है वो हमें लाहौर की और पाकिस्तान की डिफरेंट पिक्चर्स दिखाना चाहती है डिफरेंट टाइम पीरियड की, कि पाकिस्तान पहले कैसा था और उसके बाद जैसे जैसे वक्त गुजरता गया उसमें क्या तब्दीलियाँ आती गईं। और साथ ही साथ जो हमारी राइटर हैं वो लाहौर के बारे में भी डिस्कस करेंगी कि जो लाहौर का कल्चर है, जो इसकी ट्रेडिशंस हैं, जो यहाँ पे हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं और जो यहाँ के बाज़ार हैं वो किस किस्म के हैं और वक्त के साथ साथ उनमें किस तरह की जो तब्दीलियाँ हैं वो आई हैं। तो समरी को स्टार्ट करने से पहले हम स्टोरी के मेजर करैक्टर्स जो हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टोरी का फर्स्ट मेजर करैक्टर है हलीमा का और ये एक इंपॉर्टेंट करैक्टर है इस स्टोरी का। हलीमा जो है वो एक पुअर क्लास से ताल्लुक़ रखती है। ये लोगों के घरों में काम करती है और उनके घरों की सफाई करती है। ये खुद एक कच्चे मकान में रहती है जो कि मिट्टी का बना हुआ है और इसका जो घर है वो गुलबर्ग फाइव में है। इसे लोगों को स्टोरी सुनाने का काफ़ी ज़्यादा शौक़ है और ये स्मोकिंग भी करती है, लेकिन आज तक इसने कभी भी अपने पैसों से सिगरेट नहीं ख़रीदा। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये लोगों से भीख मांगती है सिगरेट की, बल्कि ये हाफ स्मोक्ड सिगरेट को यूज़ करती है। हाफ स्मोक्ड सिगरेट कहते हैं जो आधा पिया हुआ सिगरेट होता है, तो ये उसी से अपना काम चलाती है और ये सारा को डिफरेंट स्टोरीज सुनाती है अपने रिलेटिव्स की, अपने हस्बैंड की, अपनी डॉटर की और अपनी सिस्टर की। सेकंड कैरेक्टर है गुलाम का, जो कि हलीमा का हस्बैंड है और एक गैस कंपनी में काम करता है। उसके बाद कैरेक्टर आता है अल्लाह रखा का और ये हलीमा का बेटा है। फोर्थ कैरेक्टर है गुलबदन का, जो कि हलीमा की बेटी है। और उसके बाद कैरेक्टर आता है पत्थर नादी का। अब ये जो कैरेक्टर है ये एक एब्सेंट कैरेक्टर है, यानी फिजिकली ये स्टोरी में अपीयर नहीं होगा, सिर्फ हलीमा की बातों से ही हमें इसके बारे में अंदाज़ा होगा कि ये किस किस्म का कैरेक्टर है और ये क्या करता है। अब जो पत्थर नादी है वो हर सत्रह साल बाद लाहौर आता है और इसको सिकाडस से कंपेयर किया जाता है। ये बेसिकली एक पठान है और ये पेशावर से लाहौर आता है और ये हर बार डिफरेंट रोड्स के थ्रू आता है। उसके बाद जो लास्ट करेक्टर है इस स्टोरी का वो है सारा का और यही इस स्टोरी की नरेटर भी है। ये एक बहुत ही पैशनेट लेडी है और हलीमा के लिए इसके दिल में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्नर है। ये उसकी सारी की सारी स्टोरीज़ को सुनती है और ये स्मोकिंग करती है और स्मोकिंग करना कभी भी नहीं भूलती। अब ये क्या करती है कि ये स्मोकिंग तो करती है लेकिन अपना जो आधा पिया हुआ सिगरेट होता है वो हलीमा को दे देती है। और इसके साथ ही ये एक गुड सीक्रेट कीपर भी है, यानी जितनी भी हलीमा इसको स्टोरी सुनाती है ये उनके बारे में किसी को भी नहीं बताती। और इसको गरीबों की जो ज़िंदगी होती है, उनका जो लाइफस्टाइल होता है, उसके बारे में जानने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। अब जब स्टोरी का स्टार्ट होता है तो हमें दिखाया जाता है कि गर्मी का मौसम है और गर्मी के मौसम में लाहौर में बारिश हो रही है, यानी रेनी सीज़न से स्टार्ट होता है इस स्टोरी का। और इस सीज़न में जितने भी फ्रूट्स होते हैं, जितने भी फल होते हैं, उसके बारे में बयान किया जाता है और साथ ही साथ हमें जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनकी आवाज़ें भी बताई जाती हैं। यानी एक पूरा जो है ना वो माहौल क्रिएट किया गया है कि गर्मी का मौसम है, गर्मी के फल मौजूद हैं, बारिश हो रही है और बारिश में जो डिफरेंट कीड़े होते हैं, जो डिफरेंट इंसेक्ट्स होते हैं, वो भी अपने जो घर हैं, अपनी जो उनकी बिलें हैं उनसे बाहर आए हुए हैं और हमें उनकी आवाज़ भी सुनाई देती है। अब ये जो स्टोरी है ना, ये एक बहुत ही बेहतरीन स्टोरी है जिसमें राइटर ने जो टेक्निक यूज़ की है वो है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की टेक्निक।
बेसिकली स्ट्रीम कहते हैं नदी को और कॉन्शियसनेस कहते हैं थॉट्स को। तो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस से मुराद ये वो टेक्निक है जिसमें एक करेक्टर होता तो कहीं और है, लेकिन वो सोच किसी और चीज़ के बारे में रहा होता है। यानी आप इसको ऐसे कंसीडर कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल मैं इस टाइम जो है ये लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ, लेकिन मेरे दिमाग में कुछ सोचें भी हैं जो कि चल रही हैं। तो फिज़िकली तो मैं कहीं और हूँ, लेकिन मेंटली मैं कहीं और हूँ। और जो थॉट्स की एक पूरी की पूरी नदी बह रही है दिमाग में, उस फिनोमिना का नाम है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस। तो इस स्टोरी में राइटर ने इस टेक्निक का यूज़ किया है और हम ये देखेंगे कि जो हलीमा है वो सारा को डिफरेंट स्टोरीज सुनाएगी, अपने रिलेटिव्स की, अपने दोस्तों की, अपनी बहन की, पत्थर नादी की। और इसी दौरान जो सारा है वो अपने दिमाग में कोई और ही सोचें सोच रही होगी। वो लाहौर के बारे में डिस्कस कर रही होगी अपने दिमाग में, वो लाहौर की जो हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं उसके बारे में सोच रही होगी, अनारकली बाज़ार के बारे में सोच रही होगी। यानी फिज़िकली वो कहाँ है, हलीमा के साथ है, लेकिन मेंटली वो कहीं और ही गई होगी। तो ये जो स्टोरी है ये एक बहुत बेहतरीन स्टोरी है जिसमें जो कॉमन पीपल है उनकी रूटीन के बारे में डिस्कस किया गया है और बताया गया है कि जो लोग होते हैं उनकी लाइफ में जेंडर का कितना बड़ा किरदार होता है। अब जब ये स्टोरी स्टार्ट होती है ना तो हमें सबसे पहले सिकाडस के बारे में बताया जाता है। सिकाडस एक कीड़ा है जो कि सिर्फ तीन ही काम करता है, अराइव, मेट एंड डाई। और ये एक ऐसा कीड़ा है जो कि सिर्फ रेनी सीजन में ही बाहर आता है। और जो हमारी राइटर है इसने सिकाडस को पत्थर नादी से कंपेयर किया है। कैसे कंपेयर किया है इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। बेसिकली जो पत्थर नादी है ना वो सिर्फ और सिर्फ विंटर सीजन में ही लाहौर आता है, और चूंकि वो हमेशा सर्दियों के मौसम में ही आता है, इस वजह से गर्मियों के मौसम के बारे में और इसके फ्रूट्स के बारे में उसे बिल्कुल भी कोई अंदाज़ा नहीं होता। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ख़ास सीज़न में ही आता है लाहौर में, और उस सीज़न के अलावा इसे कुछ भी नहीं पता कि लाहौर में समर सीज़न में किस तरह के फल पाए जाते हैं, लोग क्या क्या करते हैं और उनकी क्या रूटीन रहती है। तो इसको ना राइटर ने सिकाडस से कंपेयर किया है कि जिस तरह जो सिकाडस होता है वो सिर्फ और सिर्फ रेनी सीज़न में ही बाहर आता है अपने घरों से, इसी तरह जो पत्थर नादी है वो सिर्फ विंटर सीज़न में ही लाहौर आता है। अब ये जो स्टोरी है ना इसमें क्या होता है कि जो हलीमा है वो सारा को ये सारी की सारी बातें बताएगी और फिर सारा इन सारी चीज़ों को हमें नरेट करेगी, यानी सारा हलीमा की जितनी भी स्टोरीज़ हैं उनको हम तक पहुंचाएगी। और इसमें हम ये देखेंगे कि कोई एक प्रॉपर सीक्वेंस नहीं होगा, यानी जो राइटर का जो माइंड है वो शिफ्ट करेगा प्लेस टू प्लेस। बाज़ औक़ात वो कुछ और सोच रही होगी लेकिन फिर अचानक से उसका दिमाग किसी और तरफ चला जाएगा। कभी तो वो फ्रूट स्टॉल्स के बारे में बयान कर रही होगी लेकिन साथ ही साथ फिर वो शिफ्ट कर देगी अपनी नरेशन को और वो अनारकली बाज़ार के बारे में डिस्कशन स्टार्ट कर देगी। खैर हम अपनी समरी को प्रॉपर स्टार्ट करते हैं। तो समर सीज़न है, बारिश हो रही है और हमें जो है ना वो हर तरफ कीड़े मकोड़ों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। अब इस दौरान में क्या होता है कि जो हलीमा है वो सारा के पास आती है और उसे डिफरेंट स्टोरी सुनाती है मामूल के मुताबिक। वो उसे अपने हस्बैंड के बारे में बताती है कि जो उसका हस्बैंड है वो एक गैस कंपनी में काम करता है। फिर वो अपने बच्चों से रिलेटेड बातें करती है, अपनी सिस्टर के बारे में बताती है कि जो उसकी बहन है वो एक गुनाह करती है। क्या गुनाह करती है कि वो लोगों से पैसे ले लेती है और लोगों का एबॉर्शन करवा देती है, यानी लोगों के बच्चे ज़ाया करवाने का काम करती है।
अब जब वो ये सारी की सारी स्टोरी सुना देती है तो एट the end वो पत्थर नादी के बारे में भी बताती है और साथ ही साथ ये भी बताती है कि जो पत्थर नादी है हलीमा उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है। पत्थर नादी बेसिकली एक पठान है जो कि हर सत्रह साल बाद आता है लाहौर। कब आता है? विंटर सीज़न में आता है। अब वो ना एक रेगुलर तरीके से आता है। रेगुलर तरीके से मुराद हम ये ले सकते हैं कि हर सत्रह साल बाद उसने लाहौर में आना ही आना है। तो जो हलीमा होती है ना वो सारा को इस बारे में सारा कुछ बयान करती है और जो सारा होती है वो इस दौरान पत्थर नादी के बारे में सुनती भी है और कुछ सोचें भी सोचती है। यानी एक तरफ तो वो पत्थर नादी के बारे में सुन रही होती है हलीमा से और दूसरी तरफ वो लाहौर के बारे में सोच रही होती है। वो सोच रही होती है कि जो लाहौर है वो बेसिकली पंजाब का एक कल्चरल सेंटर है, एक कल्चरल नर्व है और ये वो शहर है जो कि किसी भी बंदे के बारे में कोई परवाह नहीं करता। यानी कितने बड़े बड़े अजीम लोग यहाँ से गुजर चुके हैं, इस दुनिया से जा चुके हैं, लाहौर पे उनकी हुकूमत रही है और फिर उनकी हुकूमत को ज़वाल भी आया है, लेकिन जो लाहौर है उसने किसी की भी परवाह नहीं की। तो अभी वो ये सोच रही होती है कि साथ ही उसका माइंड किसी और तरफ डाइवर्ट हो जाता है और वो नूर जहान के गानों के बारे में बयान करना शुरू कर देती है कि उसके माइंड में ये आता है कि जो पत्थर नादी है वो हर सत्रह साल बाद आता है लाहौर और वो है भी एक पठान, तो उसे बिल्कुल भी पता नहीं होगा कि जो नूर जहान है उसके गानों की क्या अहमियत है। यानी वो तो एक सिकाडस की तरह है ना, जो एक प्रॉपर सीज़न में बाहर आया और उसके बाद चला गया। तो इसीलिए वो अपने माइंड में ये सोचती है कि पत्थर नादी जो है वो नूर जहान के गानों के बारे में कुछ भी नहीं जानता होगा कि उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, वो किस तरीके से काम करते रहे हैं। अब इसके बाद वो डिफरेंट टाइम पीरियड की बात करती है जिसमें वो 1965 के बारे में भी सोचती है और 1971 के बारे में भी सोचती है। अब 1965 में क्या हुआ था कि लोगों में पैशन काफ़ी ज़्यादा था और जो नूर जहान के गाने थे उन्होंने मज़ीद लोगों में पैशन को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया था। लेकिन 1971 में ऐसा नहीं था, बल्कि 1971 में लोगों में तबाही का खौफ था और वो डरे हुए थे। ज़िया की डेथ हो गई थी, भुट्टो को फांसी हो गई थी। तो क्या है कि ये सारी की सारी चीज़ें ना वो अपने माइंड में सोचती है। और जैसा कि हमने पहले स्टार्ट में ही डिस्कस कर लिया है कि अपनी सोचों के ज़रिए राइटर ने लाहौर की डिफरेंट टाइम्स की जो पिक्चर है वो हमें दिखानी है। अब बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती, बल्कि इन सारी बातों को सोचने के बाद जो हमारी राइटर है वो पत्थर नदी की जो जर्नी होती है, जो उसका सफ़र होता है, उसे अपने माइंड में सोचती है। वो सोचती है कि कैसे जो पत्थर नदी है वो खैबर से लाहौर आता होगा, खैबर से पेशावर जाता होगा, पेशावर से लाहौर आता होगा, और जब वो लाहौर आता होगा तो वो जीटी रोड के थ्रू आता होगा। लेकिन साथ ही साथ वो ये भी सोचती है कि उसका ये सारा जो सफ़र होगा उसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होती होगी जो बहुत ज़्यादा यूनिक हो या बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो। यानी जितने भी वाइल्ड और डेस्परेट पैनोरामाज हैं सिर्फ वही होते होंगे पत्थर नदी की जर्नी में। अब इसके बाद क्या होता है कि वो लाहौर की हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स के बारे में सोचना शुरू कर देती है। बेसिकली मैं फिर आपको याद दिलाता चलूँ कि इस स्टोरी में हो क्या रहा है। हलीमा जो है वो सारा को स्टोरी सुना रही है और सारा इसे राइट डाउन कर रही है और हमें नरेट कर रही है।
अब जो हलीमा होती है वो सारा को बताती है कि जो पत्थर नादी है वो इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती रही है, और वो सारा से कहती है कि वो ये बात, ये सीक्रेट जो है वो किसी को भी ना बताए, बल्कि इस राज को राज ही रखे। अब एक तरफ तो ये वाली बात चल रही होती है और दूसरी तरफ क्या होता है, जो नरेटर है उसका माइंड डाइवर्ट हो जाता है, वो अपनी नरेशन को डाइवर्ट कर देती है और जो रीडर होता है उसकी अटेंशन को किसी और तरफ ले जाती है। वो लाहौर के कल्चर के बारे में बयान करना शुरू कर देती है कि किस तरह यहाँ पे रिवाज है पेपर हॉर्सेस का और पतंगे वगैरह उड़ाने का। बेसिकली वो कर क्या रही है, वो लाहौर की जो सेटिंग है उसे डिस्कस कर रही है, लाहौर की सिग्निफिकेंस, इसकी इंपॉर्टेंस को डिस्कस कर रही है कि लाहौर में जो लोग हैं वो कैसे रहते हैं, उनकी रूटीन कैसी है, वो क्या क्या करते हैं। साथ ही साथ वो ये भी बताती है कि लाहौर जो है वो अमीरों और गरीबों दोनों का शहर है, ये एक पुरअमन सिटी है, एक पीसफुल सिटी है और साथ ही साथ ये एक स्ट्रेंज सिटी भी है। इसके साथ ही वो 1965 के बारे में सोचती है, 1971 के बारे में सोचती है, नूर जहान के बारे में सोचती है और उसके गानों के बारे में बयान करती है कि कैसे उसके गानों ने 1965 की जो जंग हुई थी उसमें लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा जज्बा भर दिया था। अब फिर क्या होता है कि जो राइटर है हमारी वो अपनी टोन को दोबारा चेंज करती है और हलीमा के बारे में बयान करना शुरू कर देती है। वो बताती है कि हलीमा जो है वो बहुत ही एक सेल्फ रिस्पेक्ट लेडी है, एक बहुत खुददार लेडी है, वो कभी भी किसी से भीख नहीं मांगती और वो हमेशा हाफ स्मोक सिगरेट पीती है। अब जो हलीमा होती है वो क्या करती है, वो सारा को अपनी फैमिली के बारे में बयान कर रही होती है कि उसका जो हस्बैंड है वो एक गैस कंपनी में काम करता है और काफ़ी ज़्यादा वो बदमिजाज है, शॉर्ट टेम्पर्ड है। फिर वो अपने बच्चों के बारे में बयान करती है और एट the and वो पत्थर नदी के बारे में बयान करती है कि ये वो है जो उसके ख्वाबों का हीरो है, a hero of her dream. अब ये जो हमारी स्टोरी है ना, ये बेसिकली दो हिस्सों में डिवाइड की गई है। इसे आपस में जोड़ा तो गया है लेकिन ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है अपनी नेचर में। अब इसमें जो हमारी राइटर है वो क्या कहती है कि जो सिकाडस है उसका जो साउंड है वो हियर तो है लेकिन लिसन नहीं है। इसी तरह जो गन्स का साउंड है वो हियर तो है लेकिन लिसन नहीं है। लेकिन फिर वो कहती है कि जो नूर जहान के गाने हैं ना वो लिसन है। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है कि हियर और लिसन में फ़र्क क्या है। बेसिकली कोई भी बात हो रही है, अगर हम उसे गौर से ना सुने तो वो क्या है, वो हियर की सेंस में आती है। लेकिन अगर कोई काम चल रहा है, कोई बात चल रही है और आप उसे बड़े ध्यान से सुनते हैं और उस पर गौर करते हैं तो इसे हम लिसन की टर्म में लेके जाते हैं। अब इन सब के बाद क्या होता है कि जो राइटर है, जो नरेटर है हमारी, वो हलीमा और पत्थर नादी के जो रिलेशनशिप है उसके बारे में बयान करती है। फिर मज़ीद हलीमा उसे ये बताती है कि जो पत्थर नादी है वो काफ़ी ज़्यादा वाइट है, यानी उसका कलर सफ़ेद है। और वो बताती है कि हलीमा का एक बेटा भी है जो कि सेम रंगत में, शक्ल सूरत में पत्थर नदी की तरह ही है, लेकिन इस चीज़ को हलीमा क्लियर कर देती है कि है तो वो पत्थर नदी की तरह ही, लेकिन वो पत्थर नदी की औलाद नहीं है। अब इसके बाद क्या होता है कि नरेटर का जो माइंड है वो फिर किसी और तरफ डाइवर्ट हो जाता है और वो पाकिस्तान को पाकिस्तान से ही कंपेयर करती है डिफरेंट टाइम्स में।
वो बताती है कि 1965 में कैसा था पाकिस्तान, 1971 में कैसा था पाकिस्तान, अब जो करंटली सूरत हाल चल रही है पाकिस्तान की वो कैसी है। तो वो पाकिस्तान को पाकिस्तान से ही कंपेयर करती है डिफरेंट टाइम्स में। अब ये जो स्टोरी है ना, इसमें बेसिकली स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की टेक्निक जो है उसका तो यूज़ किया गया है, लेकिन जो नरेटर है उसका अचानक से मूड चेंज हो जाना, उसकी टोन चेंज हो जाना, उससे क्या होता है कि जो रीडर है ना वो इस स्टोरी को आसानी से समझ नहीं पाता, उसे बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती है इस स्टोरी को समझने में। और जितने भी क्रिटिक्स हैं ना, उन्होंने भी इस बारे में ये बयान किया है कि reader feels difficulty in understanding the quick change in the scene. लेकिन खैर फिर भी जो इस स्टोरी का बेसिक पर्पज़ है उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है कि ये स्टोरी रोशनी डालती है लोगों की ज़िंदगी के बारे में, उनकी रूटीन के बारे में, उनकी हैबिट के बारे में, उनके लाइफस्टाइल के बारे में, किन लोगों की, जो लोग लाहौर के रहने वाले हैं। और साथ ही साथ ये लाहौर की इंपॉर्टेंस के बारे में भी बयान करती है। ये एक सिंबॉलिक स्टोरी भी है और इसमें जो हलीमा का इंटरेस्ट है पत्थर नदी की तरफ, वो ये इंडिकेट करता है कि जो हमारी राइटर हैं उनका ख़ुद भी इंटरेस्ट था एक पठान में। फिर जो पत्थर नादी की एक जर्नी दिखाई गई है इसमें, उसकी रूटीन दिखाई गई है, वो इंडिकेट करती है सेंस ऑफ इंक्वायरी को। जो समर सीज़न की डिस्कशन की गई है यहाँ पे, वो इंडिकेट करती है कलर्स को किसमें, वॉर्स में, जंगों में। फिर जो हलीमा खुद है वो रिप्रेजेंट करती है लस्टी फीलिंग्स किसकी, राइटर की, मेटाफोरिकली। तो ये बेसिकली एक बहुत ही सिंबॉलिक स्टोरी भी है और बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी भी है। और पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सिग्निफिकेंस ऑफ लाहौर है। उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। In case of any confusion आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।
Thanks for watching this video. If you like the video, hit the like button, subscribe to my channel and press the bell icon. Thank you so much.